Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 20th of February 2023. तो गाइस आज है तारीख 20 फरवरी 2023 और है मंडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं, बट आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं ये वीडियो हर रोज़ मॉर्निंग में पाँच बजे राइट टाइम आपको इसी चैनल पर मिल जाता है। तो आज कौन-कौन अपने समय में प्रेजेंट हो चुका है वीडियो में लाइव चैट में ज़रूर से मेंशन करना। बाकी इस लेक्चर में हम लोग मेजरली Indian Express के ऊपर फोकस करते हैं, लेकिन उसके साथ-साथ बहुत सारे इंपॉर्टेंट सोर्सेज जैसे कि PIB, down to earth, live mint के न्यूज़ आर्टिकल्स को बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में भी डिस्कस करते हैं। वीडियो का जो एंड है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि वीडियो के लास्ट में मैं आपको कुछ Important Questions यानी कि एक टेस्ट देने वाला हूं। तो वो टेस्ट आप तभी अटेम्प्ट कर पाओगे जब पूरे लेक्चर को अच्छे से सुन लोगे। तो पूरे लेक्चर को अच्छे से सुनना, लास्ट में उस टेस्ट को अटेम्प्ट करना और आपका जितना भी स्कोर आता है वो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना। हर रोज़ ढेर सारे लोग उस टेस्ट को अटेम्प्ट करते हैं। बाकी इस लेक्चर का आपको पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए आप टेलीग्राम पर जा सकते हो, वहाँ पे जाकर Deepak Yadav Education यूपीएससी लिखना है, आपको ये वाला चैनल मिलेगा। यहाँ से आप डेली बेसिस पर इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। साथ ही साथ में अगर आप मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हो तो उसके लिए इंस्टाग्राम पर जा सकते हो और अगेन फिर से Deepak Yadav Education लिखना है, आपको मेरा प्रोफाइल मिलेगा। ग्यारह हज़ार से ज़्यादा लोग वहाँ पर जुड़े हुए हैं, आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। सेशन को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले देखो यार मैं आपको बता दूं कि ये जो वीडियो है ना पिछले दो दिन से आ नहीं पाया है। वैसे संडे में नहीं आता है, लेकिन पिछले संडे मैंने रिवीजन स्टार्ट किया था, लेकिन वो कल नहीं कर पाया था और उससे पहले सैटरडे का वीडियो भी नहीं आ पाया था। तो परेशान तो पहली बात मत होना कि उस दिन का मेरा कोई कंटेंट छूट गया है, वो कंटेंट मैंने रेडी कर लिया है, वो पीपीटीज़ के अंदर मेंशनड है, तो वो जो कंटेंट है उस दिनों का वो छूटा नहीं है, तो उसके लिए आप बिल्कुल परेशान मत होना। दूसरा वीडियो को क्यों नहीं आ पाया तो यार मेरे थ्रोट में ना इन्फेक्शन हो रहा है, तो उसकी वजह से पिछले तीन चार दिनों से ना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो रही हैं। अभी मैं यहाँ पर दिखाने ही आया हुआ हूँ, बहुत दूर हूँ, तो इस वजह से यहाँ पे <laughs> पता है आज मैं पेन टैबलेट भी नहीं लेकर आया हुआ हूँ जिससे कि मैं लिख पाऊँ सही से। तो जो भी यहाँ पर रिसोर्सेज अपने पास में है उसी से काम चला रहे हैं। बस वीडियो जो है अपलोड हो जाए, मैं यही चाह रहा हूँ कि मंडे में जो है वीडियो आपका रीस्टार्ट हो जाए, ठीक है ना। बाकी माफ़ी चाहूँगा यार, बीच बीच में गैप हो जाता है, मैं अपनी कोशिश पूरी करता हूँ, आपको ही पता है पूरी कोशिश करने की कोशिश ही करता हूँ मैं, लेकिन पॉसिबल नहीं हो पाता कि यहाँ पे कभी-कभी वीडियोस को रेगुलर रख पाऊँ। शाम वाली इनफैक्ट सुबह वाली वीडियो तो मैं रेगुलर रख ही लेता हूँ जैसे तैसे, बट शाम वाली में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स आ ही जाती हैं। बट कोई बात नहीं, कोशिश करते रहेंगे और कोशिश करते रहेंगे और देखेंगे आगे कि हम लोग एक रिकॉर्ड बनाएं कंसिस्टेंसी का शाम वाली वीडियो में भी, ठीक है।
तो आज का जो पहला आर्टिकल है वो है छत्रपति शिवाजी महाराज जी से रिलेटेड। तो हुआ क्या है, आपको पता है कि कल 19 फरवरी थी और 19 फरवरी को छत्रपति शिवाजी महाराज जो जयंती है वो यहाँ पे मनाई जाती है। तो प्राइम मिनिस्टर ने अभी इनकी जयंती पर इनको श्रद्धांजलि दी है, उस वजह से यहाँ पर अभी छत्रपति शिवाजी महाराज चर्चा में हैं। तो जब हम लोग बात करते हैं छत्रपति शिवाजी महाराज की तो काफ़ी सारे लोगों को देखो पता ही है, बहुत सारी चीज़ें इनको इनके बारे में पता ही होगी मैक्सिमम लोगों को। जो मराठा किंगडम है उसके फाउंडर हैं। प्लस यहाँ पर इनका जो जन्म है वो होता है नाइनटीन्थ ऑफ फरवरी 1630 में। कहाँ पर एक किला है जिसका नाम है शिवनेरी फोर्ट, वहाँ पे इनका जन्म होता है। प्लस इनको हम लोग फादर ऑफ इंडियन नेवी की तरह भी जानते हैं, इनको फादर ऑफ इंडियन नेवी बोला जाता है। ध्यान रखना, वनडे एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। अच्छा, ऐसा क्यों? क्योंकि शिवाजी वो व्यक्ति थे जिन्होंने यहाँ पर इस चीज़ को महसूस किया और रियलाइज़ किया कि आखिरकार नेवल फोर्स का कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंस हो सकता है। देन उसके बाद में इन चीज़ों को सोचने के बाद में, रियलाइज़ करने के बाद में उन्होंने एक नेवी को बनाया, फोर्ट को बनाया बिल्कुल तट वाले रीजन पर, ताकि जो महाराष्ट्र का कोंकण साइड है उसको वो डिफेंड कर सकें, उसको और ज़्यादा प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवा सकें। ठीक है, देन उसके बाद में आप देख पाओगे इसी वजह से रिसेंटली जो इंडियन नेवी के फ्लैग में कुछ चेंजेस हुए हैं, वहाँ पर जो सिंबल है वो छत्रपति शिवाजी का ही यूज़ किया है, आपको पता होगा। फिर उसके बाद में छत्रपति शिवाजी महाराज जी के पास में एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हुआ करता था, जिसको हम लोग अष्ट प्रधान के नाम से जानते हैं, ताकि वो यहाँ पर इनको एडवाइस दे सके अलग अलग मैटर्स पर। बट उस एडवाइस को यहाँ पर वो सोच समझ कर, है ना, आगे देखते हैं उसको इम्प्लीमेंट करना है नहीं करना है, वो इनके ऊपर हुआ करता था। इनको माउंटेन रैट के नाम से भी जाना जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे वॉर में एक इंपॉर्टेंट टैक्टिक्स यहाँ पर ये अपनाया करते थे जिस, जिसका नाम है गुरिल्ला वॉरफेयर टैक्टिक्स। इसमें क्या होता है, दुश्मन के ऊपर सरप्राइज अटैक्स यहाँ पर किए जाते हैं, तो उस चीज़ के लिए भी यहाँ पे शिवाजी महाराज जी जाने जाते हैं। ठीक है, बात क्लियर हो गई। क्योंकि यहाँ पे बात ये थी ना कि वो जो ज़मीन है, है ना, उस ज़मीन से काफ़ी ज़्यादा वाकिफ़ थे, बहुत जागरूक थे ये, तो इस वजह से यहाँ पर एनिमीज़ के ऊपर ही सरप्राइज अटैक्स कर सकते थे। ठीक है, तो इसलिए भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इनके बारे में जानना और एग्जामिनेशन के लिए डेफिनेटली रेलिवेंट होने वाला है। तो आज कई सारे न्यूज़ आर्टिकल हैं जिसमें से हमने अभी जो पहला आर्टिकल है वो कवर किया है, इंपॉर्टेंट डेज़ से रिलेटेड है। काफ़ी सारे लोग मुझसे बोलते भी हैं सर इंपॉर्टेंट डेज़ को कवर कर दिया करो, तो छोटी सी कोशिश की है आज और आई होप इसको मैं आगे कंटिन्यू कर पाऊँगा। फिर उसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल आता है, यहाँ पे बात की गई है all India domestic workers survey के बारे में। तो ये जो सर्वे है ये रिसेंटली चर्चा में आया है। जो हमारे minister of state for labour and employment हैं, उन्होंने हाल ही में लोकसभा को इन्फॉर्म किया है कि जो हमारा लेबर ब्यूरो यानी ये जो बॉडी है वो अभी all India domestic worker survey conduct कर रही है, एक सर्वे यहाँ पर चल रहा है। तो ये all India domestic worker survey क्या है? देखो, ये पहला इस प्रकार का सर्वे है जो कि हमारे इंडिया में हो रहा है देश की आज़ादी के बाद में, और इस सर्वे की शुरुआत 2021 में ही हो चुकी थी। ये सर्वे क्या करेगा?
इस सर्वे में हम लोग अपने देश के सारे राज्य और सारे यूनियन टेरिटरीज को कवर करने वाले हैं। लगभग यहाँ पर 1.5 लाख हाउस होल्ड्स को कवर किया जाएगा, जो कि 742 डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर फैले हुए हैं। इन सब एरियाज़ को यहाँ पे कवर किया जाएगा। अच्छा, कवर करके करेंगे क्या, इस सर्वे का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? तो इस सर्वे का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो है एस्टिमेट करना, यानी कि एक नंबर का पता लगाना, एक अंदाज नंबर हमारे पास में होना कि आखिरकार नेशनल और स्टेट लेवल पर, ठीक है ना, कितने डोमेस्टिक वर्कर्स हैं, घर में काम करने वाले कितने लोग हैं। तो उसके लिए यहाँ पर इस सर्वे को कंडक्ट किया जा रहा है। अब इस सर्वे को कंडक्ट करने के पीछे एक इंपॉर्टेंट बॉडी है, वो है लेबर ब्यूरो। और मैं आपको बता दूं, एग्जामिनेशन में जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो यही पूछा जाएगा, ये सर्वे कौन कंडक्ट करता है। तो ध्यान रखना, लेबर ब्यूरो इस सर्वे को कंडक्ट करता है। लेबर ब्यूरो के बारे में थोड़ा बहुत डिटेल डिस्कशन करेंगे, क्योंकि आपको पता होगा यूपीएससी ने पहले भी इन्फ्लेशन को लेकर जो क्वेश्चन पूछा था वहाँ पर लेबर ब्यूरो से संबंधित कुछ चीज़ें पूछी गई थी डायरेक्टली, ठीक है ना। वो क्वेश्चन का आंसर आपको यहाँ पर दिख भी रहा होगा इस वाले सेंटेंस में। तो एक और नए तरीके से क्वेश्चन बन सकता है, क्योंकि हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को एनालाइज करके ही उस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन के नेचर को समझ सकते हैं। तो जब बात करते हैं लेबर ब्यूरो की, तो लेबर ब्यूरो एक ऑफिस है जो कि हमारे ministry of labour and employment के अंदर में आता है। तो क्वेश्चन पहला यही है, ये कौन सी मिनिस्ट्री में आता है? तो ministry of labour and employment. इस बॉडी को सेटअप किया गया था फर्स्ट ऑफ अक्टूबर 1946 में। इसका काम है कंपाइलेशन, कलेक्शन और एनालिसिस को यहाँ पर रेडी करना, खासकर लेबर को लेकर। जो हमारे लेबर होते हैं ना, उनके कंपाइलेशन, उनके जो अलग अलग एस्पेक्ट्स हैं उनको कवर करने की कोशिश करता है, है ना। जो जो स्टैटिस्टिक्स आते हैं लेबर के रिगार्डिंग, तो उन डेटा को लाने की कोशिश करता है। प्लस इसके अलावा ये क्या करता है, जो हमारा सीपीआई है, consumer price index number for industrial worker, जब हम लोग सीपीआई इन्फ्लेशन को मापते हैं ना, तो अलग अलग तरीके से मापते हैं। तो उसमें यहाँ पर consumer price index numbers for industrial worker को भी रिलीज करने वाली बॉडी लेबर ब्यूरो ही है, ठीक है। उसके साथ साथ यहाँ पर आप ध्यान में रखना, जो एग्रीकल्चरल रूरल लेबरर है ये भी यहाँ पर लेबर ब्यूरो ही प्रेजेंट करता है। उसके बाद में retail price index for selected essential commodities and urban areas, इसको भी यहाँ पर लेबर ब्यूरो ही रिलीज करता है। उसके बाद में जो क्विक एम्प्लॉयमेंट सर्वे है और एम्प्लॉयमेंट एंड अनएम्प्लॉयमेंट सर्वे है, है ना, रोजगारी बेरोजगारी को लेकर जो भी सर्वे होते हैं वो सारे के सारे सर्वेज लेबर ब्यूरो ही कंडक्ट करता है। तो ये था हमारा first important article. Second article पर आते हैं। देखो, सेकंड आर्टिकल पर बढ़ने से पहले मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। हमारा एक छोटा सा टारगेट है टू के प्लस लाइक्स का, जिसको आप अचीव करवा सकते हो। देन अगला आर्टिकल बात करता है आदि महोत्सव के बारे में। यह आर्टिकल भी पिछले कुछ दिनों में बहुत ज़्यादा चर्चा में आया है। तो रिसेंटली जो हमारे भारत के प्रधानमंत्री हैं उन्होंने आदि महोत्सव का जो फेस्टिवल है, जो त्यौहार है, इसका उद्घाटन किया है रिसेंटली। कब किया है? 16 फरवरी को इसका उद्घाटन किया गया था न्यू दिल्ली के मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में, ठीक है। ये जो फेस्टिवल है आदि महोत्सव फेस्टिवल, ये बेसिकली यहाँ पर ध्यान रखना, ये फेस्टिवल किसका है? एक ट्राइफेड का है। ये ट्राइफेड क्या है? Tribal cooperative marketing development federation of India. अभी मैं आपको आगे डिटेल से बताऊंगा, बस अभी इतना ध्यान रखो, आदि महोत्सव फेस्टिवल का उद्घाटन किया गया रिसेंटली, इस वजह से ये चर्चा में है। जब हम इस फेस्टिवल की बात करते हैं ना, तो ये एक एनुअल ट्राइबल फेस्टिवल है, यानी कि हर साल इस प्रकार का जो फेस्टिवल है वो मनाया जाता है। अच्छा, इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो 2017 में इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट करना स्टार्ट किया गया था और ये एक जॉइंट इनिशिएटिव है। जॉइंट इनिशिएटिव मतलब इस फेस्टिवल को जो ऑर्गेनाइज करा जाता है ना, ये दो बॉडीज़ मिलकर करती हैं। एक तो मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर है, दूसरा ट्राइफेड है। ट्राइफेड की फुल फॉर्म मैंने आपको बता दी है, एक बार और बता देता हूँ, आगे मैं आपको इसके बारे में और डिटेल से पढ़ाऊंगा। तो ट्राइफेड है tribal cooperative marketing development federation of India. अच्छा, ये जो फेस्टिवल है इसका मकसद क्या है? देखो, इसका मकसद है कि जितने भी यहाँ पे पीपल हैं उस पर्टिकुलर इवेंट में जो भी जाएंगे, जो फेस्टिवल होगा, पूरा यहाँ पर एग्जीबिशन लगेगा, वहाँ पे लोग जाएंगे, ट्राइबल पीपल भी होंगे, बहुत सारे लोग, बहुत सारे जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ आती हैं ना हमारे देश से, अलग अलग ट्राइबल कम्युनिटीज़ वहाँ पे इकट्ठी हुई हैं। कहाँ पे? न्यू दिल्ली के मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में। अब वो सब लोगों की जो कलाकारी है, उन्होंने उस कलाकारी को दिखाया है, अपनी कलाकारी को वहाँ पे प्रेजेंट किया है। किसी ने पॉटरीज बनाई हैं, अलग अलग चीज़ों को बना के वहाँ पे प्रस्तुत किया है। तो इससे क्या हो रहा है कि हम ट्राइबल कम्युनिटीज़ के साथ में काफ़ी ज़्यादा फैमिलराइज हो पा रहे हैं, उनकी चीज़ों को जान पा रहे हैं, साथ में मिल पा रहे हैं, ठीक है। और इसी फेस्टिवल का थीम क्या है, तो ध्यान रखना, थीम आपको डायरेक्टली ध्यान रखना होता है एग्जामिनेशन के लिए, रटना पड़ता है एज इट इज़, क्योंकि थीम में कोई चेंज नहीं हो सकता, एज इट इज़ बताना होगा। तो थीम 2023 का क्या है? A celebration of the spirit of tribal crafts, culture and commerce. आगे आते हैं। देन मैंने आपको बताया ना कि इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जा रहा है, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर का एक बहुत बड़ा रोल है, दूसरा ट्राइफेड का बहुत बड़ा रोल है। तो ट्राइफेड क्या है स्पेसिफिकली ये भी आपको पता होना चाहिए। ट्राइफेड नाम की जो बॉडी है 1987 में लाई गई थी। इसको एक एक्ट के तहत यहाँ पर बनाया गया था। उस एक्ट का नाम है multi state cooperative societies act of 1984। इस बॉडी के तहत यहाँ पर इसको बनाया गया। एक नेशनल लेवल पर उच्च लेवल की बॉडी मानी जाती है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर के अंडर में आती है। अच्छा, सवाल यह है इस बॉडी को क्यों बनाया गया, इसके पीछे का रीज़न क्या है? इसके पीछे का रीज़न है जो हमारे देश में ट्राइबल पीपल हैं, है ना, जो आदिवासी लोग आपको देखने को मिलते हैं, उनका सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना, उनके विकास के लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे ये जो बॉडी है ये वर्क करती है। उनके जो भी प्रोडक्ट्स हैं, उन्होंने जो प्रोडक्ट्स बनाए हैं उनकी मार्केटिंग डेवलपमेंट करना, वो सारा काम यहाँ पर ट्राइफेड का होता है। ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये ट्राइबल पीपल को असिस्ट करती है, उनको समझाती है, चीज़ों को सिखाती है कि वो कैसे आप और बहुत सारी जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं नेशनल और इंटरनेशनल मार्केट में उसको एक्सप्लोर कर सकते हो। जो आपने प्रोडक्ट्स बनाए हैं अपने कलाकारी से, अपने टैलेंट से, उसको आप कैसे इंटरनेशनल और नेशनल मार्केट तक पहुंचा सकते हो, उसमें यहाँ पर ये जो ट्राइफेड नाम की बॉडी है वो उन लोगों की हेल्प करती है।
समझ में आ गया, बात क्लियर हो गई, सिंपल है, कुछ यहाँ पे दिक्कत वाली बात नहीं है। नेक्स्ट आर्टिकल आता है। देखो हाल ही में ये भी बहुत चर्चा में था, क्योंकि कुछ आर्टिकल हमारे पिछले भी हैं जो गैप हो गया था वो भी मैं कवर कर रहा हूँ, तो इस वजह से आगे पीछे हो रहे हैं, कोई बात नहीं, कवरेज होना चाहिए बस। यहाँ पे बात की जा रही है एरो इंडिया 2023 के बारे में। रिसेंटली हमने डिटेल से डिस्कशन किया था, आपको याद आ रहा होगा। The Hindu के अंदर मैंने आपको एक छोटा सा टॉपिक पढ़ाया था, बट अब आपके पास में कुछ कंटेंट रेडी रहेगा इस एरो इंडिया को लेकर। तो हुआ क्या, हाल ही में जो भारत के प्रधानमंत्री हैं इन्होंने चौदहवां जो एडिशन है एरो इंडिया 2023 का, उसका उद्घाटन कर दिया है। और ये जो एरो इंडिया 2023 का उद्घाटन हुआ है वो कहाँ पे हुआ है, बेंगलुरु में हुआ है। ठीक है, तो एरो इंडिया 2023 क्या है, आओ समझते हैं। एरो इंडिया देखो अपने आप में ही अगर हम लोग बात करें एक ट्रेड फेयर है। यहाँ पे आप कह सकते हो ना, हम लोग क्या करते हैं, हमारे पास में जो टेक्नोलॉजीज अवेलेबल हैं डिफेंस सेक्टर में, हमारे पास में जो एयरक्राफ्ट विमान वगैरह अवेलेबल हैं, उनका शोकेस करते हैं, हम उनको दिखाते हैं। यहाँ पे उनको शोकेस किया जाता है, अपनी टेक्नोलॉजीज़ को दिखाया जाता है। अच्छा, किसको दिखाया जाता है, तो हमारे देश की कई सारी कंपनियां हैं, बहुत सारे लोग हैं, इनफैक्ट दुनिया भर की बहुत सारी जो डिफेंस कंपनियां हैं वो भी यहाँ पे पार्टिसिपेट करती हैं, है ना। तो उन सब के प्रति यहाँ पर इसका शोकेस किया जाता है ताकि उन लोगों को अगर पसंद आता है तो वो लोग परचेस कर सकते हैं। आप परचेस करेंगे तो इससे क्या होगा, भारत का जो डिफेंस एक्सपोर्ट है वो इंक्रीज होगा, हम लोग इस सामान को बाहर बेच पाएंगे, इससे हमारा ऑलरेडी डिफेंस सेक्टर ग्रो करता हुआ नजर आएगा। सिंपल बात समझ में आ रही है ना। तो एरो इंडिया शो की जब बात करते हैं तो हर दो साल में इस शो को कंडक्ट किया जाता है। और इस साल का जो शो था 2023 वाला, इसको किसने ऑर्गेनाइज किया है, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ध्यान रखना, बेंगलुरु बेस्ड एक पब्लिक सेक्टर यूनिट है जिसका नाम है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, HAL ने यहाँ पर क्या किया है, इस एरो इंडिया 2023 को ऑर्गेनाइज किया है। इस बार का थीम क्या है, तो 2023 का जो थीम है वो है the runway to a billion opportunities. और जैसे मैंने आपको बताया थीम एज इट इज रटना पड़ेगा, थीम में कोई बदलाव नहीं किया जा सकता। फिर उसके बाद में लास्ट पॉइंट अगर हम देखते हैं तो ये तो एक बेसिकली फेयर था, यहाँ पे शोकेस वगैरह किया गया। उसके साथ साथ मैंने आपको बताया बहुत सारी जो डिफेंस कंपनीज हैं और डिफेंस से रिलेटेड बहुत सारी बॉडीज़ हैं दुनिया भर की, वो सब यहाँ पे आती हैं, पार्टिसिपेट करती हैं पार्टिसिपेट करती हैं उनको कोई यहाँ पे हमारा डिफेंस प्रोडक्ट पसंद आता है तो वो परचेज भी करती हैं। प्लस उनका प्रोडक्ट, क्योंकि आपको पता होगा यूएसए का भी एक विमान रिसेंटली आया था, उसने भी शोकेस में अपना जो एयर शो है वो कंडक्ट किया था, तो उनके भी कुछ कुछ प्रोडक्ट जो है अगर हम पसंद आते हैं तो हम लोग यहाँ पर उसको परचेज करते हैं। ठीक है, बात क्लियर हुई। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल बात करता है इन्फो क्रॉप साइमुलेशन मॉडल के बारे में। इंपॉर्टेंट मॉडल है, कुछ नई सी चीज़ है तो आपको पता होना चाहिए। तो हुआ क्या, हाल ही में जो हमारे साइंटिस्ट हैं, कहाँ के साइंटिस्ट हैं, इंडियन एग्रीकल्चरल रिसर्च इंस्टीट्यूट के, तो जो ये वाला इंस्टीट्यूट है दिल्ली के अंदर में, इसके जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने रिसेंटली क्या किया, पहली बार एक एक्सपेरिमेंट को कंडक्ट किया है। उस एक्सपेरिमेंट में क्या किया गया, हम लोगों ने पता लगाया कि जो पंजाब और हरियाणा के अंदर फसलें हैं, जो क्रॉप है, उसके ऊपर जो ये हॉट वेदर है, जो खासकर वातावरण गर्म हो रहा है, इसका इम्पैक्ट क्या पड़ रहा है, ठीक है। तो इन चीज़ों को यहाँ पर पता लगाया गया है एक एक्सपेरिमेंट के माध्यम से। और कैसे पता लगाया गया है? इन्फो क्रॉप वर्जन 2.1 का यूज़ करके। तो इसी वजह से जो ये इन्फो क्रॉप है ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है। तो क्या है इन्फो क्रॉप जिसका यूज़ किया गया, इसको समझेंगे। साल 2004 में इन्फो क्रॉप वर्जन 1, ठीक है, इसको लॉन्च किया गया था IARI के थ्रू, अगेन वही इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट के थ्रू। बाद में इसको हम रेगुलर बेसिस पर अपडेट करते हुए चले गए। तो ये एक ऐसा मॉडल है जो कि हमारे क्रॉप्स के बारे में और डिटेल से इंफॉर्मेशन देता है, है ना, कि कीड़ों का कितना बड़ा खतरा है, कीड़ों की वजह से यहाँ पर क्या क्या लॉस हो सकता है, एनवायरनमेंट का क्या इंपैक्ट पड़ रहा है, उसका पूरा डेटा हम लोग यहाँ पे कलेक्ट कर सकते हैं। प्लस इसके पास में यानी कि जो हमारा ये इन्फोक्रॉप है, ये है एक ऐसी चीज़ जो कि क्या कर सकता है, हमारे जो क्रॉप्स हैं, खासकर स्पेसिफिकली 11 क्रॉप्स की बात की जा रही है, 11 ऐसी फसलें जो लोकल वैरायटीज़ है पंजाब हरियाणा के अंदर में, इनका पूरा का पूरा जो साइकिल डेटा है वो कलेक्ट करके रखता है, पूरा साल का डेटा कलेक्ट करके रखता है, है ना, क्या लॉस है, क्या इंपैक्ट पड़ रहा है एनवायरनमेंट का, वो सब चीज़ यहाँ पर कलेक्ट करके रखता है, ठीक है। तो 11 क्रॉप्स कौन कौन सी हैं? Paddy, wheat, maize, sorghum, pearl, millet, उसके बाद में pigeon pea, chickpea, soybean, groundnut, potato, cotton, ये सारे यहाँ पर आपको जो क्रॉप्स हैं वो देखने को मिलती हैं। प्लस यहाँ पे जो ये वर्जन है जिसके बारे में मैंने आपको बताया, इन्फो क्रॉप वर्जन, ये क्या करता है, इसका काम ये भी है कि डेली बेसिस पर आपको समरी दे, डेली बेसिस पर आपको एक छोटा सा डेटा दे कि आपका जो क्रॉप है उसको लेकर कैसी ग्रोथ चल रही है, क्या पैरामीटर्स हैं, नाइट्रोजन अपटेक कितना है, कितना पॉल्यूशन हो रहा है, green green house gas emissions हो रहे हैं, है ना। तो ये सारा डेटा आपको यहाँ पर मिलता रहता है इस चीज़ के रिगार्डिंग। तो ऐसे क्वेश्चंस बन सकते हैं, ध्यान रखना। फिर बात आती है तापस यूएवी की। तपस यूएवी कह सकते हो। तपस यूएवी, यूएवी मतलब है अनमैन्ड एरियल व्हीकल। रिसेंटली काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है ये। आपको यहाँ पर ये अनमैन्ड एरियल व्हीकल दिख रहा होगा, जिसको हम लोग बोलते हैं ड्रोन बोलते हैं ना, वही होता है हमारा यूएवी। तो हुआ क्या, हाल ही में जो हमारे प्रधानमंत्री हैं इन्होंने क्या किया, एक जो एरियल कवरेज है उसको शेयर किया। एरियल कवरेज मतलब ऊपर से खींचा हुआ फुटेज है वो, हमारी ग्राउंड का, एयर डिस्प्ले, ये सारी चीज़ें कैप्चर की गई हैं। और वो कैप्चर किसने किया है, हमारे देश के थ्रू खुद का बनाया हुआ जो ये यूएवी है, जिसको नाम दिया गया है तपस, ठीक है। तो यहाँ पर ये तपस यूएवी एक अनमैन्ड एरियल व्हीकल है, इसके थ्रू ये सारा का सारा डेटा खींचा गया था, डेटा कैप्चर किया गया था, वो सब कुछ यहाँ पे पीएम मोदी ने रिसेंटली शेयर किया है। अब ये यूएवी है तो ऊपर उड़ रहा होगा, ऊपर से इसने डेटा कैप्चर किया था, वो यहाँ पर चीज़ें शेयर की गई। इस वजह से ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है कि तपस यूएवी एग्जैक्टली क्या है। और इनफैक्ट यहाँ पर तपस यूएवी एक रिहर्सल कर रहा था और लगभग 12,000 फीट की ऊंचाई से सारा डेटा कैप्चर किया गया है, ठीक है। तो क्या है तपस यूएवी, क्वेश्चन बन सकता है, बिल्कुल बन सकता है। इसको हम लोग तपस बीएच के नाम से भी जानते हैं। फुल फॉर्म क्या है, फुल फॉर्म है tactical airborne platform for aerial surveillance beyond horizon 201। इसको हम लोग पहले रुस्तम थ्री के नाम से भी जानते थे। तो ये जो यूएवी है ना, इसका नाम रुस्तम दमनिया जी के ऊपर दिया गया है, जो कि एक फॉर्मर प्रोफेसर रह चुके हैं Indian Institute of Science Bengaluru के। अच्छा, इस यूएवी को किसने डेवलप किया है? तो इसको डिज़ाइन और डेवलप किया गया है एरोनॉटिक डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट के थ्रू। ठीक है, जो एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट है बेंगलुरु के अंदर में है, इन्होंने यहाँ पर इसको डेवलप किया है। हालांकि इन्होंने यहाँ पर पार्टनरशिप की थी, इनके कुछ साथ में प्रोडक्शन पार्टनर्स थे, जैसे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड हो गया, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड हो गया, इनके साथ में पार्टनरशिप करने के बाद में इसको डेवलप किया गया। फिर इसको यहाँ पर तैयार किया गया ताकि हम लोग एक निगरानी रख सकें, सर्विलांस कर सकें नीचे ग्राउंड का, है ना, एक डेटा यहाँ पे निकाल सकें। तो ये इसका एक खास बात है। प्लस इसको डिज़ाइन किया गया है ताकि real time data, high quality की जो पिक्चर्स हैं वो सब यहाँ पे हम लोग क्लिक कर करके अपने पास में ले सकें। ठीक है, जो टेक्नोलॉजी है वो काफ़ी ज़्यादा इसकी एडवांस लेवल की है, वो भी बताई जा रही है। प्लस टेक्नोलॉजी हायर होने के साथ साथ ये थोड़ा सस्ता है। अब अगर हम इस प्रकार का ड्रोन किसी बाहर किसी दूसरे देश से खरीदते हैं तो वो हमें महंगा पड़ जाता, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। तो जो इम्पोर्टेड ड्रोन्स होते हैं उससे भी सस्ता पड़ा है और बहुत ज़्यादा टक्कर का ड्रोन्स यहाँ पर बनाया गया है अब की बार ये। तो नाम ध्यान रखना, तपस यूएवी एग्जैक्टली क्या है। Next important news article recently काफ़ी चर्चा में भी था, मार्बर्ग वायरस डिजीज़ रिसेंटली काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में आई है। तो मार्बर्ग वायरस डिजीज़ के बारे में डिस्कशन करेंगे क्योंकि ये आर्टिकल हमारे The Hindu में कवर हो चुका है, लेकिन Indian Express में भी वापस से आया था, तो मैंने सोचा इस भी कवर कर लेते हैं, रेलिवेंट आर्टिकल है। न्यूज़ क्या है इसको समझते हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने हाल ही में बोला है, जो इक्वेटोरियल गिनी नाम का एक देश है अफ्रीका में, यहाँ पर पहली बार मार्बर्ग वायरस जो है बीमारी ये पाई गई है। अच्छा, ये इक्वेटोरियल गिनी कहाँ पर है? अगर मैं आप लोग को एग्जैक्टली अफ्रीकन कॉन्टिनेंट दिखाऊं तो ये पूरा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है। यहाँ पर कैमरून नाम का एक देश है, ऊपर नाइजीरिया नाम का एक देश है और यहाँ पर आपको नीचे गैबॉन नाम का एक देश दिख रहा होगा। गैबॉन के बराबर में रिपब्लिक ऑफ द कॉन्गो। इन सब देशों के जस्ट बीच में यहाँ पे एक छोटा सा देश नजर आ रहा होगा, इक्वेटोरियल गिनी। इसकी कैपिटल है मालाबो। तो इक्वेटोरियल गिनी ये एक छोटा सा देश है, अफ्रीकन कंट्री है। यहीं पर क्या हुआ, रिसेंटली मार्बर्ग वायरस की जो डिजीज़ है वो फैलती हुई नजर आई है। जैसे कोरोना हुआ है ना, वैसे यहाँ पर ये मार्बर्ग वायरस डिजीज़ है जो कि काफ़ी ज़्यादा खतरनाक मानी जा रही है। तो इस डिजीज़ के बारे में पता होना चाहिए क्योंकि एग्जामिनेशन में डिजीज़ को लेकर काफ़ी सारे क्वेश्चंस बन जाते हैं। तो मार्बर्ग वायरस डिजीज़, इसको हम लोग पहले मार्बर्ग हेमोरेजिक फीवर के नाम से भी जानते थे। एक बहुत ज़्यादा रेयर डिजीज़ है, मतलब बहुत ज़्यादा मुश्किल से देखने को मिलती है और ख़ासकर यहाँ पे बहुत ज़्यादा भयंकर तरीके से इंसान को बुखार आ जाता है जब भी ये बीमारी उसको लगती है। प्लस जो इंसान है है ना। उसके साथ साथ जो नॉन ह्यूमन प्राइमेट्स हैं, जैसे बंदर वाली जो प्रजाति हो गई, एप्स वाली जो प्रजाति हो गई, उनको भी अफेक्ट करता है। तो पीपल के साथ साथ नॉन ह्यूमन प्राइमेट्स को भी ये इफेक्ट करता हुआ नजर आता है, उनके ऊपर बुरा असर डालता हुआ नजर आता है ये भारी भरकम बुखार जो कि इस डिजीज़ के अंदर में हो जाता है। अच्छा, क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि ये बीमारी होती कैसे है। जो मार्बर्ग वायरस डिजीज़ है ना, ये मार्बर्ग वायरस, मार्बर्ग नाम के वायरस की वजह से होती है। एक ऐसा वायरस जो कि जूनोटिक वायरस है। अब जूनोटिक वायरस के बारे में आपको पता है ना कि ये वायरस जानवर से इंसान में फैलता है और फिर इंसान से इंसानों में फैलना स्टार्ट हो जाता है। जैसे कोविड है ना, वैसे यहाँ पर यह मार्बर्ग वायरस डिजीज़ है। ये जो डिजीज़ है ये सबसे पहली बार रिकग्नाइज की गई थी 1967 में, जब पहली बार आउटब्रेक हुआ था ना मार्बर्ग के अंदर में। अच्छा, एक क्वेश्चन दिमाग में आपके और आ रहा होगा, इसको हमने मार्बर्ग ही क्यों बोला है? क्योंकि जर्मनी नाम का जो एक देश है ना, वहाँ पर एक छोटी सी जगह है मार्बर्ग, वहीं पर सबसे पहली बार इस बीमारी का आउटब्रेक हुआ था। उसके बाद ये बीमारी धीरे धीरे दुनिया में फैल गई। इस वजह से यहाँ पे जो जर्मनी का एक छोटा सा देश है, सॉरी छोटी सी जगह है वहाँ पे, उसके नाम के ऊपर ही यहाँ पे इस वायरस का नाम रखा गया है मार्बर्ग। ठीक है, बात क्लियर हो गई। तो जर्मनी के अंदर ये पहले आउटब्रेक हो चुका है, दूसरा युगोस्लाविया में, जो कि आज के समय पर सर्बिया के नाम से जाना जाता है ना, यहाँ पर भी ये वायरस पहली बार निकल कर आ चुका है। क्वेश्चन यह है कि सर आपने बोला ये जानवर से इंसान में फैलता है, तो कौन से जानवर से इंसान में फैलता है? मतलब कोई जानवर है जिसके अंदर ये वायरस पाया जाता है? बिल्कुल, वो है अफ्रीकन फ्रूट बैट, यानी जो चमगादड़ है। ये जो चमगादड़ है जिसका साइंटिफिक नेम है राउसेटस एजिप्टियाकस। तो ये जो चमगादड़ है ना अफ्रीकन फ्रूट बैट, ये एक रिजर्वायर होस्ट है। इसके अंदर देखो, चमगादड़ के अंदर वैसे ही बहुत सारे वायरस होते हैं, नेचुरली प्रेजेंट होते हैं, और मार्बर्ग वायरस भी यहाँ पर इसी के अंदर प्रेजेंट है, और इस चमगादड़ से जो वायरस है वो फैलता हुआ नजर आया है। ठीक है, बात क्लियर हो गई। अब क्वेश्चन है ट्रांसमिशन की, कैसे ये फैलता है? बिल्कुल, चमगादड़ से वो इंसान में जाएगा और फिर इंसान से इंसानों में वो ट्रांसमिट हो सकता है। ये यहाँ पर इसका ट्रांसमिशन प्रोसेस है। बाकी फैटिलिटी रेट की बात करें, मतलब इसमें लोगों की मरने के कितने चांसेस है, 50% यहाँ पे चांसेस है, एवरेज 50% का रेट फैटिलिटी रेट यहाँ पर देखने को मिलता है। ट्रीटमेंट की अगर हम बात करें, क्या इसका उपाय हो सकता है, यानी इस बीमारी का जो उपाय है, मेडिसिन वगैरह है, वो कौन सी अवेलेबल है, तो अभी तक कोई भी ऐसा स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं है जो मार्बर्ग वायरस डिजीज़ को ठीक कर सके। ये भी यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। हालांकि जब भी किसी कोई डिजीज़ होती है तो उसका सर्वाइवल रेट बढ़ाने के लिए, थोड़ा समय तक उसको ज़िंदा रखने के लिए हम लोग सपोर्टिव थेरेपी उसको प्रोवाइड करवा देते हैं, है ना, यानी कि उसके बॉडी में जो इलेक्ट्रोलाइट है उसको रिप्लेस कर देना, सप्लीमेंटल ऑक्सीजन प्रोवाइड करवा देना, इन काम के थ्रू उसका जो सर्वाइवल है उसको इंप्रूव कर सकते हैं, थोड़े और ज़्यादा समय तक वो इंसान जीवित रह सकता है। लेकिन पर्टिकुलरली बात करें कि हमारे पास में कोई इसका प्रॉपर सोल्यूशन है, तो वैसा कोई प्रॉपर सोल्यूशन नहीं है। ठीक है, और मैंने आपको बताया ये जो डिजीज़ है इसमें क्या होता है, एक फीवर यानी कि बुखार होने के चांसेस हो जाते हैं, वायरल हेमोरेजिक फीवर जिसको हम लोग बोलते हैं, यानी VHF के नाम से इसको जाना जाता है। ये जो बुखार है ये भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा बुरी कंडीशन में, मतलब ये इस बुखार से अगर कोई भी इंसान पीड़ित होता है तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स वो फेस कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल उसके जो ऑर्गन्स हैं, बहुत सारे जो अंग हैं ना बॉडी के, वो यहाँ पर अफेक्ट हो सकते हैं बुरी तरह से। जो उसका पूरा कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम है, जो यानी कि हमारा हार्ट वगैरह है, वो काम करना बंद कर सकता है, उसके ऊपर बुरा इम्पैक्ट पड़ सकता है। उसके साथ साथ जो बॉडी की एबिलिटी है, बॉडी की जो क्षमताएं हैं प्रॉपरली फंक्शन करने की, काम करने की, वो भी काफ़ी हद तक कम हो सकती हैं। बात क्लियर हो गई, सिंपल था। उसके बाद में देखो ये जो बुखार है ना वीएचएफ वाला, कभी कभी यहाँ पर ये इंसान को बहुत थोड़ा बहुत परेशान करता है, लेकिन कभी कभी यहाँ पर इतना खतरनाक तरीके से उसको लग जाता है बुखार कि उस व्यक्ति की जान भी जा सकती है। यानी कि इसको हम लोग कभी कभी माइल्ड इलनेस भी देख सकते हैं इस पर्टिकुलर कैटेगरी में, देन कभी कभी हम लोग लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज़ की तरह भी इसको देखते हैं। ठीक है, बाकी मैंने आपको बता दिया कोई भी प्रॉपर अभी क्योर या प्रॉपर कोई सोल्यूशन या प्रॉपर वैक्सीन यहाँ पर इसकी अवेलेबल है नहीं। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन यहाँ पर बीमारियों को लेकर बन जाते हैं, आपको पता होना चाहिए। आ, ये मैंने आपको पहले एग्जाम्पल दे रखा है पहले। ठीक है, एक और छोटा सा आर्टिकल आता है, वो है ICHR। ये क्या है आओ थोड़ा जानते हैं। इसकी फुल फॉर्म है Indian Council of Historical Research. News क्या है पहले हम इसको समझेंगे। जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं उन्होंने हाल ही में लोकसभा को इन्फॉर्म किया है कि जो ये बॉडी है ICHR, इन्होंने अभी तक कोई भी प्रोजेक्ट लॉन्च नहीं किया है भारत के इतिहास को वापस से लिखने के लिए, उसके बारे में इन्होंने मेंशन किया है। तो इस वजह से यहाँ पर जिक्र आया है ICHR का छोटा सा, तो हम डिस्कस करेंगे आखिरकार Indian Council of Historical Research क्या है, क्योंकि क्योंकि क्वेश्चन आपका इसी टॉपिक से बनने वाला है। ठीक है ना, न्यूज़ से ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका बैकग्राउंड डेटा है, हर साल क्वेश्चन यहीं से बनते हैं। तो बात करेंगे Indian Council of Historical Research क्या है। तो ये एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंडर में आती है। एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जो कि अपने आप से डिसीजन वगैरह ले सकती है, ये उसके पास में पावर्स हैं। तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंडर में आती है। इस बॉडी को एस्टेब्लिश किया गया था 1972 में एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर के तहत। प्लस यहाँ पे इस बॉडी को रजिस्टर किया गया है कौन से एक्ट के अंदर, भाई ध्यान रखना सोसाइटीज़ रजिस्ट्रेशन एक्ट है हमारे पास में 1860 का, इसके तहत यहाँ पर इसको रजिस्टर किया गया है। ये जो बॉडी है ये दिल्ली के अंदर इसका मेन हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद छोटे छोटे इसके रीजनल सेंटर्स भी हैं। कहाँ पर हैं? महाराष्ट्र के पुणे में एक सेंटर है, कर्नाटका के बेंगलुरु में और असम के गुवाहाटी में भी एक छोटा सेंटर इसका देखने को मिलेगा। क्वेश्चन बन जाते हैं। आ, मैं आपको अगर एग्जाम्पल दूँ तो टी बोर्ड को लेकर ऐसे क्वेश्चन बना था, है ना। टी बोर्ड के बारे में आपसे पूछ लिया गया था कि इसके जो रीजनल सेंटर्स है वो कहाँ कहाँ पर, इसका हेडक्वार्टर कहाँ कहाँ पर है। ठीक है, तो इस बात को यार ध्यान रखना। ठीक है, आगे आते हैं। फिर उसके बाद में अगर हम लोग ICHR के बारे में और डिटेल से लेकर चलें तो इसको यहाँ पर जो सपोर्ट मिलता है ना वो कहाँ से मिलता है? जो डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन है वहीं से यहाँ पर इसको सारा का सारा मैक्सिमम सपोर्ट वहीं से इसको मिल जाता है। ठीक है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? जितने भी हिस्टोरियंस होते हैं, है ना, जिनको हिस्ट्री की काफ़ी अच्छी नॉलेज होती है, उन सबको साथ में लेकर आते हैं। प्लस यहाँ पे एक मंच ऐसा प्रोवाइड करवाते हैं जहाँ पे वो हिस्टोरियंस आपस में अपने पॉइंट ऑफ व्यूज़ को एक्सचेंज करें, आपस में डिस्कशन करें। प्लस यहाँ पे आप कह सकते हो जो हमारी हिस्ट्री है उसमें ये सब आपस में मिलकर आकर कोऑर्डिनेट करें और ज़्यादा रिसर्च करें, ये यहाँ पर इसके ऊपर हम लोग स्पेशल फोकस देते हैं, है ना। साथ में आकर कुछ नई नई चीज़ों के ऊपर फोकस किया जा सके, हिस्टोरिकल रिसर्च के ऊपर फोकस किया जा सके, जो हमारे पास में नॉलेज इसको और ज़्यादा एक्सपैंड किया जा सके, उसके ऊपर मेजर फोकस होता है आईसीएचआर का। आई होप गाइज आपको यहाँ पर एक क्लैरिटी मिल चुकी होगी। नाउ अब यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करेंगे अपने क्वेश्चंस को। जितने भी आर्टिकल अभी हमने डिस्कस किए हैं, अगर आपने अच्छे से सुन लिए हैं तो अब समय है उन क्वेश्चंस के टेस्ट को अटेम्प्ट करना। मैं आपको लाइन से पहले स्टार्टिंग में सारे क्वेश्चंस बताता हुआ चलूँगा, आपको क्या करना है एक एक करके सारे आंसर्स देने हैं, ठीक है। फिर लास्ट में मैं सारे के सारे क्वेश्चंस के आंसर एक साथ आपको दे दूंगा। तो नंबर वन क्वेश्चन बात करता है मार्बर्ग वायरस डिजीज़ के बारे में। तो मार्बर्ग वायरस डिजीज़ के रेफरेंस में आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। स्टेटमेंट वन बोलता है ये जो मार्बर्ग वायरस डिजीज़ है एक सीवर हेमोरेजिक फीवर है, जो कि क्या करता है हमारे पीपल और नॉन ह्यूमन प्रीमेट्स को अफेक्ट करता है, यानी इंसान और साथ ही साथ में जो जानवर हैं खासकर बंदर, एप्स, उनको यहाँ पे अफेक्ट करता हुआ नजर आता है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है ये जो बीमारी है ये ट्रांसमिट होती है आ, कैसे, यहाँ पर ये ट्रांसमिट होती है फ्रूट बैट से, जो हमारा चमगादड़ होता है उससे इंसानों में फैलती है और उसके बाद में यहाँ पर ये ह्यूमंस में फैलती है और उसके बाद में ह्यूमन से ह्यूमन ट्रांसमिशन होता है। तो क्या ये स्टेटमेंट सही है? दोनों स्टेटमेंट को देखते हुए आपको सही उत्तर देना है। ऑप्शन ए बोलता है one only, option B two only, option C दोनों सही हैं, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। तो इसका सही आंसर दो। हम लोग चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है हमारा आईसीएचआर के बारे में। अभी थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया था Indian Council of Historical Research के बारे में। तो ये जो आईसीएचआर है ये क्या है, इसको लेकर दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट, ये एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है जो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर में आती है। दूसरा स्टेटमेंट, ये जो बॉडी है ना, ये बॉडी क्या करती है, कुछ फंड यहाँ पे डिसबर्स करती है ताकि हम क्या कर सकें, बहुत सारा रिसर्च कर सकें, है ना, रिसर्च कर सकें इंडिया को लेकर रिसर्च करने में, साथ ही साथ में ये जो फंड है इंडियन के लिए प्लस जो फॉरेन स्कॉलर्स होते हैं उनको भी दिया जाता है ताकि रिसर्च की जा सके, उस रिसर्च को आगे बढ़ाया जा सके, ठीक है ना। तो इसको लेकर बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option A one only, option B two only, option C दोनों सही हैं, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। आगे आते हैं उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन बात करता है इन्फो क्रॉप सिमुलेशन मॉडल के बारे में। तो ये जो मॉडल है ये रिसेंटली न्यूज़ में देखने को मिला है, इसको किसने बनाया है, किसने डेवलप किया है। बहुत इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन डायरेक्टली बने हुए हैं। तो यहाँ पे पहला स्टेटमेंट है या पहला ऑप्शन है नीति आयोग ने बनाया है इसे, दूसरा ऑप्शन है या फिर इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट ने बनाया है, या फिर मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी ने बनाया है, या फिर इनमें से कोई सी बॉडी नहीं है जिसने इसको बनाया हो। आगे आते हैं उसके बाद में नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा बात करता है लेबर ब्यूरो के बारे में। तो लेबर ब्यूरो के रेफरेंस में आपको अगेन दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, लेबर ब्यूरो क्या करता है, जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है फॉर इंडस्ट्रियल वर्कर्स इसको पब्लिश करने का काम करता है। दूसरा, ये बॉडी मिनिस्ट्री ऑफ लेबर और एम्प्लॉयमेंट के अंडर में काम करती है। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं।
आगे आते हैं उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा बात करता है ट्राइफेड के बारे में। अभी रिसेंटली ट्राइफेड के बारे में हमने पढ़ा था। तो ट्राइफेड की फुल फॉर्म है tribal cooperative marketing development federation of India. तो ट्राइफेड के रेफरेंस में आपको यहाँ पर दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, इस ट्राइफेड को बनाया गया था multi state cooperative societies act of 1984 के तहत। दूसरा स्टेटमेंट, ये जो बॉडी है ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंडर में काम करती है। बताओ कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है। फर्स्ट स्टेटमेंट बोलता है one only, second two only, third दोनों सही है, या फिर फोर्थ दोनों के दोनों गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा बात करता है तपस के बारे में। अभी रिसेंटली हमने डिस्कस किया तपस, जो कि यहाँ पर एक अनमैन्ड एरियल व्हीकल है, यूएवी है। इसके रेफरेंस में आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि इस तपस को बनाया गया है यूरोपियन स्पेस एजेंसी के थ्रू। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है ये एक medium altitude long endurance surveillance vehicle है। तो मैं आपको बता दूं दूसरा स्टेटमेंट करेक्ट है। इसको मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि यहाँ पे मैंने डिटेल्स आपको शायद ये नहीं बताया कि ये medium altitude long endurance vehicle है। बिल्कुल यहाँ पर एक ऐसा व्हीकल है जो सर्विलांस करने का काम करता है, जो कि हमारे मीडियम की ऊंचाई पर उड़ सकता है और लंबे समय तक उड़ सकता है। लंबे समय तक उड़ने की यहाँ पर इसके पास में पावर है। तो स्टेटमेंट टू हमारा करेक्ट है। बाकी आप फर्स्ट वाले स्टेटमेंट को देखकर सही उत्तर दे सकते हो। Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा बात करता है एरो इंडिया 2023 के बारे में। तो एरो इंडिया 2023 के रेफरेंस में अगेन आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा सही है। स्टेटमेंट नंबर वन बोलता है एरो इंडिया 2023 ये जो इवेंट है ये हर दो साल में किया जाता है। दूसरा 2023 का जो थीम है एरो इंडिया का वो है the runway to a billion opportunities. तो ये भी यहाँ पर स्टेटमेंट टू है। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही निकलता है यहाँ पर। Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। अब यहाँ पे होते हैं हमारे सारे के सारे क्वेश्चन समाप्त। I hope guys आप लोगों ने यहाँ पर सही से जो क्वेश्चन हैं उनको अटेम्प्ट किए होंगे। तो लाइन से जितने भी हमने अभी क्वेश्चंस देखे हैं ना, अभी मैं आपको इन सारे आंसर्स को बताऊंगा, लाइन से सारे आंसर्स बताऊंगा। तो उसके हिसाब से आपने चेक करना है कि कितने क्वेश्चन आपने सही किए, आपका कितना स्कोर आया है। जितना भी स्कोर आया है उसको नीचे कमेंट सेक्शन में लिखे बिना बिल्कुल भी नहीं जाना है, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं आखिरी वाले क्वेश्चन से आंसर को डिस्कस करना। तो यहाँ पे आपसे आखिरी वाले क्वेश्चन मैंने एरो इंडिया 2023 के बारे में पूछा, दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। तो यहाँ पे वैसे दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही हैं, क्योंकि मैंने आपको पढ़ाया है अभी थोड़ी देर पहले कि एरो इंडिया नाम का जो इवेंट है यह हर दो साल में होता है, बिल्कुल सही बात है। 2023 का जो थीम है वो है the runway to a billion opportunities, theme as it is रखना पड़ता है, तो ये भी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। तो both one and two is the correct answer. फिर आपसे अगला क्वेश्चन पूछा गया तपस के बारे में। तो तपस को लेकर यहाँ पे पहला स्टेटमेंट बोलता है इसको यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने बनाया है, बिल्कुल गलत है, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया था इसको बनाया गया है एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट के थ्रू।
ना कि यूरोपियन स्पेस एजेंसी के थ्रू। इवन ये बाहर की स्पेस एजेंसी है। और देखो सिंपल सी बात है, यहाँ पे हम ऐसे भी एलिमिनेट कर सकते हैं अगर कंफ्यूजन हो भी रहा है ना। ये एक एरियल व्हीकल है, एक व्हीकल है, है ना, यहाँ पे हम डिफेंस के पर्पस से यूज़ कर रहे हैं, तो स्पेस एजेंसी इसको बना के क्या करेगी, ठीक है ना। तो आप ऐसे भी ध्यान रख सकते हो। तो इस वजह से स्टेटमेंट वन जो है हमारा वैसे भी गलत है। दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, मैंने आपको बता ही दिया था, एक medium altitude long endurance surveillance vehicle है जिसका काम है हमारे ग्राउंड पर निगरानी रखना, डेटा कलेक्शन करना, हाई क्वालिटी की जो पिक्चर्स हैं उनको यहाँ पर सेंड करना, ठीक है। फिर उसके बाद में अगले क्वेश्चन आपसे पूछा गया था ट्राइफेड के बारे में, that is tribal cooperative marketing development federation of India. तो इसको लेकर जो दो स्टेटमेंट्स हैं वहाँ पे बताना है कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट, इस बॉडी को multi state cooperative societies act of 1984 के तहत बनाया गया है, बिल्कुल सही बात है। दूसरा, ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंडर में आती है, ऐसा नहीं है। अभी आपको थोड़ी देर पहले ही मैंने यहाँ पर पढ़ाया था। देखो मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स और मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स दोनों में बहुत गैप है। ये जो बॉडी है मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के अंडर में आती है और नाम से देखो यहाँ पर बात की जा रही है ट्राइबल पीपल की, ट्राइबल कम्युनिटी की, तो इनका सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट करने के लिए इस बॉडी को बनाया गया था, इस ऑर्गेनाइजेशन को बनाया गया था। और ये organisation ministry of tribal affair के अंडर में आती है, वही मिनिस्ट्री इसको हैंडल करती है, ना कि ministry of commerce. That is why option या स्टेटमेंट टू जो है हमारा वो रॉन्ग है। आगे आते हैं उसके बाद में अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था लेबर ब्यूरो के बारे में। तो लेबर ब्यूरो के रेफरेंस में अगेन आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए, बताना है कौन सा सही है। पहला बिल्कुल सही है और मैंने आपको पढ़ा भी रखा है पहले भी, इनफैक्ट ये क्वेश्चन यूपीएससी ने पहले पूछ चुका है कि consumer price index for industrial worker कौन रिलीज करता है, तो लेबर ब्यूरो यहाँ पर रिलीज करता है। पहला स्टेटमेंट करेक्ट है। दूसरा, क्या ये ministry of labour and employment के अंदर में काम करता है? बिल्कुल सही बात है, हाँ इसी के अंडर में काम करता है। That is why यहाँ पर जो हमारा सही उत्तर है वो ऑप्शन सी हो जाएगा, both one and two is the correct answer. Next question पर आते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया इन्फोक्रॉप सिमुलेशन मॉडल के बारे में। तो ये जो मॉडल है रिसेंटली न्यूज़ में किसने बनाया है, तो सिंपल सा उत्तर है option number B E R E. मैंने आपको बताया था ना अभी, E sorry I A R I करके मैंने आपको बताया था। तो ये जो ई आर ई है तो यह इसी बॉडी ने इसको बनाया है, कह सकते हो इसका फुल फॉर्म है इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट। फिर अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया था, एक सेकेंड रुक जाओ, मार्बर्ग वायरस डिजीज को लेकर यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, कहाँ गया, अच्छा बीच में एक क्वेश्चन और रह गया, पहले इसको डिस्कस कर लेते हैं। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था Indian council of historical research को लेकर, बताना था कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, क्या ये मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर में आता है? नहीं, बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि अभी आपको पढ़ाया गया था ये एक ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन तो है लेकिन मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर नहीं, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंडर में आती है। दूसरा, इसका काम है कुछ फंड प्रोवाइड करवाना ताकि रिसर्चेस की जा सके, इंडियन और फॉरेन स्कॉलर्स को फंड भी प्रोवाइड करवाया जाता है, बिल्कुल यहाँ पर सही बात है, और रिसर्च करने का इसका मेजर काम भी है, तो option B is the correct answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था मार्बर्ग वायरस डिजीज़ को लेकर। तो मार्बर्ग वायरस डिजीज़ को लेकर जो दो स्टेटमेंट है देखते हैं, बताओ कौन सा सही है। पहला भी करेक्ट है और दूसरा भी करेक्ट है। अभी आपको पढ़ाया ये एक सीवर फीवर है, है ना, एक ऐसा फीवर जो कि यहाँ पर इंसानों के साथ साथ मंकी और एप्स को भी अफेक्ट करता है। That is why statement one सही है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है यहाँ पर ये जो फीवर है ये फ्रूट बैट से ह्यूमन में ट्रांसमिट होता है और फिर उसके बाद ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन भी बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी है इस पर्टिकुलर डिजीज़ के अंदर में। तो स्टेटमेंट टू भी हमारा करेक्ट है, तो that is why option C हमारा सही हो जाएगा, both one and two is the correct answer. अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, अच्छा और कोई क्वेश्चन नहीं है, ये थोड़ा सा अलग एक टॉपिक हो जाता है, वो हमने टॉपिक इंक्लूड नहीं किया इस वाले वीडियो के अंदर में। तो गाइज यहाँ पर ये थे हमारे सारे के सारे आज के आर्टिकल। आई होप आपने मैक्सिमम क्वेश्चन को सही किया होगा। वैसे क्या नंबर है आप बता सकते हो, कितने क्वेश्चंस आपने यहाँ पर सही किए हैं। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद। वैसे मैं खुश हूँ कि मैं वीडियो रिकॉर्ड कर पाया यार, वरना आज भी पॉसिबिलिटी नहीं थी कि मैं यहाँ पर इस वीडियो को रिकॉर्ड कर पाता। और चलो हो गया, अच्छी बात है। बाकी मैं कोशिश करता रहूँगा यार वीडियो को कंटिन्यू रखूँ, आ, क्योंकि अभी थ्रोट में इन्फेक्शन है थोड़ा सा ना, तो मेरी कोशिश यही है कि जल्दी जल्दी यहाँ पर सही हो जाए। ज़्यादा मैं लोड लेना नहीं चाहता, वरना ये जो काम है ना अपना वो और ज़्यादा बढ़ ही जाएगा। ठीक है, आई होप गाइज आप लोग यहाँ पर समझ रहे होगे। वैसे आप समझते हो बहुत सारी बातों को, कुछ एक दो लोग होते हैं जो कि यहाँ पर नहीं समझते हैं इन चीज़ों को भी, खैर उनके लिए मैं कुछ नहीं कह सकता, बट जो लोग समझते हैं, जो सपोर्टिव हैं, उनके लिए बहुत कुछ है। तो गाइज़ फिलहाल करते हैं हम लोग अपने आज के डिस्कशन को एंड। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक बार फिर। Bye bye, have a nice day, thank you, जय हिंद।